इस वीडियो में हम जानेंगे NCERT class 6 history chapter 2 के बारे में। जैसा कि चैप्टर 1 में हमने जाना था कि आरंभिक मानव जो थे वो स्किल्ड हंटर और गैदरर थे। वे नदियों के किनारे रहते थे और जंगलों से जानवरों का शिकार करके या फिर पेड़ पौधों से अपना खाना प्राप्त करते थे। एक तरह से उनका जीवन जो था वो खाना बदोश वाला जीवन था। इस चैप्टर में हम जानेंगे कि कैसे वो जो आरंभिक मानव थे हंटर गैदरर, वहाँ से एक सेटल लाइफ जीना स्टार्ट किया, कैसे उन्होंने एग्रीकल्चर पर आधारित, कृषि पर आधारित अस्थायी जीवन जीना स्टार्ट किया। तो सबसे पहले जानते हैं ये जो अर्लीस्ट पीपल थे, आरंभिक मानव, ये इधर-उधर क्यों घूमते थे। आरंभिक मानव जिनके बारे में हम जानते हैं वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ये जो उपमहाद्वीप है इसमें 20 लाख साल पहले रहा करते थे, जिन्हें हम हंटर गैदरर के नाम से जानते हैं। हंटर गैदरर क्यों? क्योंकि वो खाना इकट्ठा करते थे अपना और शिकार करते थे, जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछली और चिड़िया पकड़ते थे, फल, मूल, दाने, पौधे, पत्तियाँ, अंडे, ये सब इकट्ठा किया करते थे, इसलिए इनको हम हंटर गैदरर कहते हैं। अब जानते हैं कि ये एक जगह से दूसरी जगह पर क्यों घूमते रहते थे। तो इनके घूमने के कई कारण थे, जिसमें कि पहला कारण कि अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे, इसलिए और भोजन की तलाश में उन्हें दूसरी जगहों पर जाना पड़ता था। दूसरा कारण ये हो सकता है कि जो जानवर अपने शिकार की खोज में एक जगह से दूसरे जगह जाते थे और ये हिरन या फिर वाइल्ड कैटल, मवेशी सब अपने चारा के खोज में, ग्रास और लीव्स के खोज में एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और जो लोग इनका शिकार करते थे वो इन्हें फॉलो करते हुए एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। तीसरा कारण यह हो सकता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें अलग-अलग सीजन में फल फूल आते हैं और इसलिए लोग उनकी तलाश में जो उपयुक्त मौसम होगा उसके अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे।
जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स हैं उन्हें जिंदा रहने के लिए पानी चाहिए। और पानी कहाँ पाया जाता है? लेक्स में, स्ट्रीम्स में और रिवर्स में, नदियों में पाया जाता है। बहुत सारे जो नदी होते हैं और झरने होते हैं वो क्या होते हैं? पेरिनियल होते हैं, जिनमें वाटर सालों भर रहता है। लेकिन कुछ जो होते हैं दूसरे वो सीजनल होते हैं, उनमें पानी सूख जाता है, जब बारिश होती है तभी उसमें फिर से पानी आता है। इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में इधर-उधर जाना पड़ता होगा। मतलब ऐसा झील और नदी जहाँ पर बारिश के बाद ही पानी भर पाता है। तो ऐसे झीलों और नदियों के पास बसे लोगों को सूखे मौसम में, ड्राई सीजन में उनको पानी की खोज में एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता होगा। ये चौथा कारण हो सकता है। अब जानते हैं कि आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है। तो आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं, पुरातत्वविद, इनसे कुछ ऐसी वस्तुएं मिली है जिनका निर्माण और उपयोग हंटर गैदरर्स किया करते थे। ऐसा पॉसिबिलिटी है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए हो और इनमें से पत्थर के औजार आज भी बचे हुए हैं। इनको ही जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो रीड किए हैं। इनमें से कुछ औजारों का जो स्टोन टूल्स थे, इनका यूज मीट को कट करने, बोन को कट करने या फिर जो पौधे होते थे पेड़, उनका छाल उतारने के लिए, उसके बाद जो जानवर होते थे उनका स्किन उतारने के लिए या फिर फलों और जड़ों को काटने के लिए किया जाता था। कुछ के साथ जो बोन्स और लकड़ियाँ होती थी, हड्डियों और लकड़ियों के हैंडल लगाकर भाले और बाण जैसे हथियार बनाए जाते थे और कुछ औजारों से लकड़ियाँ काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ-साथ झोपड़ियाँ और औजार बनाने के लिए भी किया जाता था। तो ये सब यूजेज है जो वो किया करते थे अपने पत्थर के औजारों से। ये पिक्चर दिया हुआ है। ये पहला जो है ये पत्थर के औजारों का जो उपयोग किया जाता था वो इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए, और दूसरा जो है पिक्चर यह जानवरों की खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए किया जाता था। तो ये दो उपयोग दिया गया है। नेक्स्ट है रहने की जगह चूज करना, निर्धारित करना।
तो तीन तरह का उनका साइट था रहने की जगह। पहला तो था फैक्ट्री साइट जहाँ पर वो अपना हथियार बनाते थे। दूसरा साइट था <clears throat> हैबिटेशन साइट जहाँ पर वो रहना पसंद करते थे, आवासीय स्थल था। और तीसरा था आवासीय भी था, वहाँ वो रहते भी थे और औजार भी बनाते थे। यहाँ पर मैप दिया गया है जो कि हंटर गैदरर्स का साइट था। वे पूरा स्थल है, वैसे साइट है जहाँ पर हंटर गैदरर्स के होने के प्रमाण मिले हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे स्थान हैं जहाँ पर हंटर गैदरर्स रहा करते थे, लेकिन इस मैप में कुछ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किए गए हैं। और कई जो साइट्स हैं वो नदियों और झीलों के किनारे पाए गए हैं। ये ट्रायंगल में जो है रेड ट्रायंगल, ये पूरा पाषाणिक पूरा स्थल है, मतलब पैलियोलिथिक साइट, जैसे कि भीमबेटका, हुंसगी, कर्नूल केव, ये तीनों साइट्स यहाँ दिए गए हैं जो कि पैलियोलिथिक साइट है। इसके बाद ये स्क्वायर में जो दिया हुआ है ये नियोलिथिक साइट है, जैसे कि दाओजली हेडिंग, चिरान, कोल्डिहवा, महा महागरा, बुर्जहोम, मेहरगढ़, हल्लूर, पय्यमपल्ली, ये सब नियोलिथिक साइट है। इसके बाद ये जो ग्रीन सर्कल में दिया गया है ये सब मेगालिथिक साइट है, जैसे जैसे अदि चन्नलूर, उसके बाद ब्रह्मगिरी, ये दो साइट दिए हुए हैं। उसके बाद है अर्ली विलेजेज, जैसे कि इनाम गांव, और ये मुंबई, कोलकाता, ये सब जो है ये मॉडर्न सिटीज है। चूँकि आरंभिक मानव के लिए पत्थर के जो औजार थे वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे, इसलिए वे लोग कोशिश करते थे कि अच्छे क्वालिटी का स्टोन आसानी से अवेलेबल हो। ये एक रॉक पेंटिंग दिया गया है जिसमें कि जो अर्ली पीपल थे, आरंभिक लोग, उनके बारे में बताया गया है कि किस तरह से वो वॉल पर पेंटिंग बनाना पसंद करते थे। ये पेंटिंग है मध्य प्रदेश से और सदर्न उत्तर प्रदेश से। इस पेंटिंग में दर्शाया गया है वाइल्ड एनिमल्स को।
जिसको कि बहुत ही कुशलतापूर्वक बनाया गया है। यहाँ पर एक साइट के बारे में दिया गया है, भीमबेटका, जो कि मध्य प्रदेश में है। ये एक ओल्ड साइट है जहाँ पर केव्स, गुफा और रॉक शेल्टर्स मिले हैं। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे कि क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। और ये गुफाएं जो है वो नर्मदा घाटी के पास है। ये है भीमबेटका का केव, मध्य प्रदेश में है। तो लोग कहाँ रहना पसंद करते थे? जहाँ पर पानी हो, पानी उनको उपलब्ध हो जाए आसानी से, उसका आसानी से पत्थर उपलब्ध हो जाए ताकि वो उससे टूल्स बना सके, औजार बना सके, और रहने के लिए, आवास के लिए गुफा चाहिए। ये तीनों जहाँ होता था वहाँ लोग आरंभिक मानव रहते थे। अब एक टर्म को डिफाइन किया गया है, साइट्स, जिसको कि पूरा स्थल कहा जाता है। अभी हमने पढ़ा भी था कि आरंभिक मानव जो रहते थे उनका तीन साइट था। पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं। ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में वे उन्हें वही छोड़ गए। ये ज़मीन के ऊपर, अंदर, कभी-कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। आगे के जो चैप्टर्स हैं इनमें इसके बारे में डिटेल से बताया जाएगा। अब जानते हैं आग की खोज के बारे में। मनुष्य द्वारा की गई सबसे बड़ी खोजों में से एक आग की खोज थी। इससे आरंभिक मानव का जीवन बदल गया था, बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा था उन पे। मैप में जो अभी हमने मैप देखा था उसमें दिया हुआ है कर्नूल गुफा, कर्नूल केव, ये इसका लोकेशन है आंध्र प्रदेश में। यहाँ पर राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे और आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि लाइट के लिए, प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए। आज भी हम आग का उपयोग खाना पकाने में, लाइट जलाने में, इस सब के लिए करते हैं। अब जानते हैं नेम्स और डेट्स के बारे में। तो आर्कियोलॉजिस्ट जो है अभी जिस काल को हम पढ़ रहे हैं उसके लिए बहुत ही लंबा लंबा नाम रखा है, जैसे कि अर्लीएस्ट पीरियड के लिए पैलियोलिथिक, आरंभिक काल को वे पूरा पाषाण काल कहते हैं।
पैलियो मतलब होता है ओल्ड, पुराना, और लिथोज मीन्स होता है स्टोन। यह नाम जो है, ये जो पूरा स्थल से पत्थर के औजार मिले हैं, इनके महत्व को बताता है। पूरा पाषाण काल पैलियोलिथिक एज जो था, यह 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है, आरंभिक, मध्य और उत्तर, मतलब लोअर, मिडिल और अपर पैलियोलिथिक। मतलब पैलियोलिथिक एज को तीन पार्ट में बांटा गया है, लोअर, मिडिल और अपर पैलियोलिथिक। और ह्यूमन हिस्ट्री की लगभग 99% कहानी जो है इसी काल के दौरान घटित हुई। जिस पीरियड में हमें इन्वायरमेंटल चेंजेस देखने को मिलता है, मतलब पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं, उन्हें मेजोलिथिक एज कहा जाता है, मिडिल स्टोन एज। और इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक माना गया है। अब इस युग की क्या विशेषताएं हैं? इस काल के जो पाषाण होते थे, पत्थर के औजार जो होते थे, वो बहुत छोटे होते थे। इन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण कहा जाता है। प्रायः इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के हैंडल लगे हंसिया और आरी जैसे औजार मिलते थे। साथ ही साथ पूरा पाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बना बनाए जाते रहे। क्या विशेषता था कि टेनी स्टोन टूल्स, जिसको कि माइक्रोलिथ कहा जाता है, और इसे बनाया जाता था बोन और वुड से हैंडल इसका बनाया जाता था और इससे सॉ और सिकल्स बनाया जाता था। और इसी समय पे जो ओल्डर वैरायटीज थे टूल्स के, वो भी बनाए जाते, वो भी कंटिन्यू थे, उनको भी बनाया जाता था। अगला स्टेज है दस हजार साल पहले, जिसको कि नियोलिथिक एज कहा जाता है, नवपाषाण युग। इसकी शुरुआत कब हुई? लगभग दस हजार साल पहले। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे कैसे क्लाइमेट्स में परिवर्तन हुए और उनका कितना इम्पैक्ट पड़ा अर्लीस्ट ह्यूमन पे। तब तक के लिए थैंक यू.